हेलो एबरिमेंट इस इस और फेंड होस्ट विवेक सैनी आज हम बात करेंगे आरेफ आइडी टैग्स यानि के फ्रस टैग्स जिसने इंडिन गवर्मेंट ने इसको नाम दिया है इंडिन गवर्मेंट की तरफ से एक अच्छा मूव मैं इसको जरूर करूँगा हाला कि इसकी शुरुआत बहुत पहले हो चुकी थी लेकिन इंप्लिमेंट होते होते वही सुस्थ बिहेवियर जो है हम लोग की हम लोगी गवर्मेंट की होते होते उन्होंने दो सार लगा दि अब ही इसके साथ में कितना इंप्रूव होता है वो तो देखने वाली बात होगी तो आज इसी के बारे में बात करेंगे स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं वीबूस आटो व्लॉक्स सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को ताकि आप रहें आटो मुबील की दुनिया से अपडेट और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को ताकि आप देख सकें मेरी वीडियो सबसे पहले सबसे पहले बात करते हैं कि क्या है फास्टैग फास्टैग एक छोटा सा टैग है जो आपके विंड स्क्रीन पर अप गाडियों में लगा करेगा और या फिर आप उसे परचेस भी कर सकते हैं बहुत सारे हमारे आउटलेट से जहां जहां से आप परचेस कर सकते हैं उसके बा लिंक्ड होगा आपके अकाउंट से वहीं से ट्रांसेक्शन हो जाएगा और अब आपको ज्यादा परेशानी नहीं होगी लंबी लंबी लाइन्स की RFID Tags actually है क्या? RFID Tags electronically tall collection system है यानि कि अब आपको manually पैसे देने की जुरत नहीं है आपके windscreen पर एक tag लगा होगा जिसका एक receiver होगा tall tax वालों के पास में अब वो tall tax वाले जितने भी received करेंगी information उसी के according आपके vehicle के type के according आपका deduction आपके account से या फिर आपके e-wallet में जो आपने RFID Tag क e-wallet बना हुआ है वहाँ से deduction हो जाएगा तो यह बहुत simple सा process में ज्यादा धांदली नहीं है ज्यादा माचा फिच्ची नहीं है बहुत simple सा process है अब बात करते हैं कि आपको यह RFID Tags मिलेंगे कहां से और उन गाडियों को क्या होगा जो 1 December से पहले की बनी हुई है क्योंकि 1 December SBI Bank, Access Bank, SBI Bank और IDFC Bank से इसको खरी सकते हैं यहाँ पर IDFC Bank और SBI Bank को थोड़ा सा टाइम लग जाएगा आप तक पहुंचने में हलाकि वह भी इस लिस्ट में है Indian Government ने इन चारों बैंको इंक्लूड किया है इस लिस्ट में ताकि वह आपको services provide कर सके हैं दूसरा option आपके पास य इंडिन Government ने का एप लॉंच किया है My Fastag एप जिसको आप एक एक कंज्यूमर एप ही है यह और आप उसको प्ले सोर से डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से आप इसको purchase कर सकते हैं और अगर एक और चीज में आपे add-on करना जाता हूं कि आप आपके जो dealers हैं उनके पास में भी इविलेबल होगा हलागी हर एक dealer के पास कहना भी मुश्किल है कि हर एक dealer इस चीज में interfere करेगा कि NHEI की जो चेर मेरे Mr. दीपक गुमार उन्होंने October में ही reveal कर दिया था कि 1st December से mandatory तो हो जाएगा उसके साथ ही अगर मैं बात करूं तो एक dedicated line मिलेगी एक dedicated lane मिलेगी जिसमें ज को इजाजत नहीं दी जाएगी तो एक smooth running हो जाएगी management system जो हमारा बहुत पूर था टॉल प्लाजा से इंप्रूव होता हुआ नजर आएगा अभी बात करते हैं कि कितने charges इसके आपको pay करने पड़ेंगे मात्र 200 रुपय में आपको ये fast tech मिल सकता है online और offline और अगर मैं इस इसको recharge भी कर सकते हैं यानि कि e-wallet के तरीके से भी इसको रख सकते हैं अपने किसी भी credit card से debit card से आप इससे आपको यहां पर मिलता है लेकिन dedicated amount जो है वो 200 ही रखा गया है यानि कि शुरुआत को आपको initial amount है इसका pay करना पड़ेगा 200 रुपय बात करते हैं इन fast tech के benefits की तो सबसे पहला जो benefit है वो तो आपको 10% तक का यहां पर cashback offer मिल रहा है क्योंकि Indian government चाहती है कि जितना से ज़्या हो जाए तो जाधा better है तो obviously promotion के लिए 10% दिया गया है साथ ही साथ आपकी यहां पर saving भी हो रही है दूसरी जो सबसे important बात है वो है inconvenience आपको शायद जिलनी ना पड़े आप बस आईए fast tech lane में लगिए और सीधा ने कलिए तो obviously inconvenience यहां पर बचेगी आपका time management जो आपने बन होगा जो हमारे ठाल प्लाजास के जो management system बहुत पूर था वो कहीना कहीं improve होता हुआ नजर आ सकता है अभी देखना यह भी देखने वाली बात होगी कि क्या इस सीज में है और क्या नहीं आ रहे हैं अभी बात करते हैं last point की तो जो fuel consumption है वो भी कहीना कहीं improve होता हुआ नजर आएगा क्योंकि आपका एक non-stoppable move हो जाएगा आप सीधा निकलेंगे तो obviously वापे fuel consumption भी आपका reduce होगा और साथी साथ यह एक economic growth भी देगा country को हलागी बहुत है minimal होगा but still कुछ ना होने से कुछ होना तो better ही है so यह था आज fast tech के उपर एक video उमीद करता हूँ कि आपको यह video पसंद आई होगी और थोड़ी सी भी अगर आपके लिए फायदे मंद रही है useful रही तो please don't forget to hit the like button like करिके जरूर जाहिएगा अगर आपको बेगार लगी तो dislike करना आपका हक बनता है अगर आपो मेरे चैनल पे नहीं तो please subscribe करना भीना भूलेगा क्योंकि मैं रोज आपके एक ऐसी ही वीडियो बनाता रहा होता हूँ अटो मोबील की दुनिया से रिलेटेड अंटिल फॉर दे नेक्स ताइम बाबाई टेक क्यार एंड कीप लविंगे कार ड्राइव सेफ